आखिर कब थमेगा साउथ की फिल्म का रीमेक बनाने का सिलसिला? साल भर में साउथ की दर्जन भर रीमेक फिल्में हुई फ्लॉप। बीते एक साल में करीब एक दर्जन साउथ सिनेमा की रीमेक फिल्में हिंदी बॉक्स ऑफिस पर बड़े सितारों और बड़े बजट के बावजूद धराशायी हो चुकी है। बावजूद इसके अभी कई और रीमेक फिल्में रिलीज होने वाली हैं। आखिर कब थमेगा रीमेक फिल्मों का ये सिलसिला? पेश है एक रिपोर्ट। च्चन पांडे, जसी, हिट, लाल सिंह चह्ा, विक्रम वेधा, सर्कस, शहजादा, सेल्फी, भोला और गुमराह। बीते 12 महीनों में रिलीज हुई भारी भरकम बजट और बड़े सितारों से सजी इन बॉलीवुड फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। इसके अलावा इन फिल्मों में एक चीज़ और कॉमन है कि इनमें से ज़्यादा साउथ सिनेमा की फिल्मों की रीमेक है। वैसे तो बॉलीवुड वालों का साउथ की हिट फिल्मों की रीमेक बनाने का ट्रेड काफ़ी पुराना है, लेकिन लॉकडाउन के दौरान जब आम लोगों ने ओटीटी से लेकर यूट्यूब तक पर साउथ की तमाम हिट फिल्मों के हिंदी डब वर्जन देख लिए तो उन्होंने उनकी हिंदी रीमेक को सिरे से नकारना शुरू कर दिया। यही वजह है कि बीते एक साल साउथ फिल्मों की रीमेक हिंदी बॉक्स ऑफिस पर धड़ाधड़ धराशायी हो गई। दरअसल इन सब फिल्मों की ओरिजिनल साउथ फिल्मों के हिंदी डब वर्जन को तमाम लोग पहले ही ओटीटी और यूट्यूब पर देख चुके हैं। साथ ही दर्शक रीमेक फिल्मों की ओरिजिनल साउथ फिल्मों से तुलना भी करते हैं। बीते साल में सिर्फ इकलौती अच्छा प्रदर्शन करने वाली साउथ फिल्म की रीमेक फिल्म अजय देवगन की दृश्यम दो थी, लेकिन उसके चलने की असल वजह फिल्मी दुनिया के जानकार यही मानते हैं कि उसकी ओरिजिनल मलयालम फिल्म दृश्यम दो का हिंदी डब वर्जन उपलब्ध नहीं था। अभी आने वाली हैं ढेरों रीमेक। हालांकि अगर आप सोच रहे हैं कि बड़े बजट की इतनी सारी रीमेक फिल्मों के हिंदी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं करने से इन रीमेक फिल्मों का सिलसिला थम जाएगा, तो आप बिल्कुल गलत है। फिल्मी दुनिया के जानकारों की अगर माने तो इस साल कम से कम आधा दर्जन सुत फिल्मों की हिंदी रीमेक फिल्में और रिलीज महीने ईद पर रिलीज की फिल्म किसी का होने वाली हैं। इनमें इसी होने वाली सलमान खान भारई किसी की जान व अक्षय कुमार की फिल्म सोरारी पोट्रू प्रमुख है। सलमान की फिल्म जहां तमिल सुपरस्टार अजित कुमार की फिल्म वीरम की रीमेक है, वहीं अक्षय कुमार की फिल्म तमिल सितारे सूर्य की इसी नाम से आई तमिल फिल्म की रीमेक है। खास बात यह वीरम का ऑफिशियल हिंदी करजन जहां यूट्यूब पर मौजूद है, जिसे करीब दो करोड़ लोग देख चुके हैं, वहीं सोरारी पोट्रू का ऑफिशियल दी करजन उड़ान के नाम ओटीटी पर उपलब्ध है, जिसे लाखों ने दरअसल कोरोना से पहले इन रीमेक फिल्मों को बनाने की प्लानिंग कर ली लोग देख चुके हैं। इन दोनों के अलावा भी कई छोटी बड़ी साउथ फिल्मों की हिंदी रीमेक इस साल रिलीज होने वाली हैं। जानकार कहते हैं कि फिल्मी दुनिया वालों थी अब जब ये फिल्में बनकर तैयार हैं या तैयार होने वाली हैं तो उनके पास उन्हें रिलीज करने के अलावा कोई चारा नहीं है। हर कोई बदलाव करने में जुटा। रीमेक फिल्में लगातार फ्लॉप होने के बाद इस सिलसिले में थोड़ा तो ठहराव आएगा। पिछले काफ़ी अरसे बड़ी और मीडियम लेवल की फिल्में अनाउंस नहीं हुई थी। दरअसल इतनी फिल्में फ्लॉप होने के बाद हर कोई बदलाव की कोशिशों में जुटा है। गिरीश जौहर, प्रोड्यूसर और फिल्म बिजनेस एनालिस्ट, कब थमेगा रीमेक का सिलसिला? अपने चहेते बॉलीवुड सितारों की रीमेक फिल्मों को एक के बाद एक फ्लॉप होता देख उनके फैंस बेहद नाराज हैं और सोशल मीडिया पर उनसे अपील कर रहे हैं कि वे आगे और रीमेक फिल्में करने से तौबा कर लें। तो क्या अब बॉलीवुड सुपरस्टार्स और निर्माता अब रीमेक फिल्मों की बजाय ओरिजिनल फिल्में करते नजर आएंगे?
इस बारे में बात करने पर प्रोड्यूसर और फिल्म बिजनेस एनालिस्ट गिरीश जौहर कहते हैं कि इन फिल्मों के फ्लॉप होने की सबसे बड़ी वजह मुझे ये लगती है कि साउथ में जहां इन फिल्मों का बजट पाँच से दस करोड़ था, लेकिन हमारे यहाँ उनकी रीमेक सौ से एक सौ पचास करोड़ बजट में बनाई गई, इसलिए ये फिल्में नहीं बल्कि उनका बजट फ्लॉप हुआ है। वहीं रीमेक फिल्मों के भविष्य के बारे में गिरीश ने बताया, मुझे लगता है कि पिछले दिनों लगातार रीमेक फिल्में फ्लॉप होने के बाद इस सब में थोड़ा तो ठहराव आएगा। आप देखें कि पिछले काफ़ी अरसे बड़ी और मीडियम लेवल की फिल्में अनाउंस नहीं हुई हैं। दरअसल बीते साल इतनी फिल्में फ्लॉप होने के बाद हर कोई बदलाव की कोशिशों में जुटा है। अब मार्च बीतने के बाद जरूर कई फिल्मों की घोषणा हुई है। अभी वॉर दो व ब्रह्मास्त्र दो जैसी फिल्में अनाउंस हुई हैं। इस सबसे थोड़ी पॉजिटिविटी और आगे बढ़ने की हिम्मत मिलेगी, लेकिन इतना तय है कि अगले साल रिलीज होने वाली फिल्मों में हम सबको बदलाव का असर साफ तौर पर नजर आने वाला है।